कि चुरू करें गूद इबनिंग इस्टूडेंट्स मैं मिर्तुजे सिंग जे आर इसके तरफ से आपका विलकम करता हूँ और यह जो दीन है कुछ खास होने जा रहा है आप सब के लिए क्योंकि हम लोग लेके आ रहा है आप सब के लिए जिसको आप जानते हैं कि फस्ट और सेकंड सेमेंस्टर में सभी बच्चों को पढ़ना होता है तो यह मेरे लिए भी और आपके लिए एक बहुत ही एक अच्छा दीन है एक खुशी का दीन है तो मैं पुना इस जे आरेस फैमिली के तरफ से आप सब का स्वागत करता हूँ और आज मैं इस पहले लेक्चर में पहले बीडियो में आपको बताने की कुछिस कर रहा हूँ कि आपको क्या-क्या पढ़ना है है ना और ये चीज़ बताऊंगा और इसके पहले में थोड़ा सा ये बात कर दूँँ आपको बता दूँ कि इंग्लिस आपके लिए बहुत ही इंपोर्टन्ट है है ना इंग्लिस एक ऐसा फासा है ना जो सबके लिए कॉमन है, सबके लिए जुरूरी है चाहे हो कोई प्रोफेस्नल हो या नन प्रोफेस्नल हो सबके लिए इंग्लिस बहुत जुरूरी है और एक बात आप जान लिजिए कि इंग्लिस जॉब लेने के लिए भी जुरूरी है जॉब में बने रहने के लिए भी जुरूरी है और job में promote होने के लिए भी जुरूरी है तो English को पढ़ना बहुत जुरूरी है अगर आपको English नहीं आते है तो आपका भी मन थोड़ा थोड़ा वो रहते हैं अंदर से एक कम ये दिख दक्ती है कि मुझे English नहीं आती और कहीं आप अपने को express नहीं कर पाते हैं तो इस हिसाब से मैं भी आपको इंगली सिखाऊंगा, कि आपको थोड़ी बहुत एक्स्प्रेशन भी आजाए, जो कि बहुत चीज पढ़ना है, तो मैं सुरू कर रहा हूँ, Communication Skills, सबसे पहले बात मैं बता रहा हूँ आपको, Communication का मतलब क्या होता है, तो Communication का मतलब होता है, जिस मैं आप से बात कर रहा हूँ, आप सुन रहे हैं, तो मैं अपनी बात आप तक पहुचा रहा हूँ, तो यह क्या हो रहा है, हमारे और आपके बीच, Communication हो रहा है, Communication का मतलब होता है, कि to pass a message, to pass a message from one to another, is called Communication, तो Communication का मतलब हुआ, कि इसका concept हुआ, concept of communication, concept of communication, मैं यह समझा रहा हूँ आपको, हना वास्तों में क्या चीज होता है, तो concept of communication होता है, यभी मैं बोला हिंदी में, कि एक message को, एक बेक्ती से दूसरे बेक्ती के पास, वहेज देना ही क्या है, Communication है, तो उसी को Simple English में में क्या लिख सकता हूँ, कि to pass, pass लिखे, यभी मैं पास से बढ़िया वर्ट होता है, convey, क्या होता है, message को हम क्या करते है, convey करते है, to convey एक अच्छा वर्ड होता है, to pass, to convey a message, a message, from one to others, यद वन तो अनदर, कुछ भी आप लिख सकते है, one to another, is called Communication, is called communication यह term आपके लिए नया नहीं है आप सुनते आ रहे हैं communication नहीं हो रहा है communication गईफ हो गया है आप अपने दोस्तों से कहते होंगे यह वाई देख तुम्हारे और हमारे विच आजकल कोई communication नहीं हो रहा है मतलब कोई बात्चीत नहीं हो रही है तो इसी को हम क्या बोलते है communication करते है और थोड़ी से फिर मैं आगे थोड़ा से बात कर देता हूँ और इस तरह से communication आप समझ गए तो communication दो तरह के होता है एक होता है वावल और दूसरा होता है non-vावल जिसको हम बाद में आगे details में आपको बताएंगे लेकिन अभी में बता दे रहा हूँ कि communication दो तरह के होते है एक होता है वावल वावल का मतलब हो गया वावल का मतलब हो गया देखिए बता रहा हूँ जिसे वावल वावल का मतलब हुआ वावल कम्यूनिकेशन वावल कम्यूनिकेशन वावल का मतलब हुआ कि वो communication वो message जो हम बोल के करते हैं जिसे हमारे और आपके बीच बातचीत हो रही है तो मैं बोल के अपनी बात आप तक पहुचा रहा हूं तो हमारे बीच और आपके बीच क्या हो रहा है वावल communication हो रहा है तो इक कहने का मतलब हुआ यूदी जिर कमनीकेशन यूदी कमयूनीकेशन यूदी यजिय कंवीध यूदी अभी हिं पुला कंवीद ठत्रा आपका मतलब क्या हुआ पास करना एक दुसरे से तीसरे के पास तीसरे से चवथे के पास लिजएनांदी आपके ऑमारे that is conveyed in the words by our vocal organs vocal organs vocal organs का मतलब हुआ बोलने वाले अंग जिसे हमारे बोलने वाले अंग क्या है हमारा माउथ हो गया तंग हो गया टीथ हो गया थ्रोट हो गया तो सबसे साउंड निकलते हैं अलग-अलग तो बोकल ओर्गन का मतलब हुआ कि हमारे जो बोलने में जो अंग यूज होते हैं यानि माउथ के साथ टीथ टंग, थ्रोट आपको पीलेट तालू जिसको आप बोलते हो इस सारे चीज हमारे के आए बोकल ओर्गन्स हैं तो कहने के मतलब हुआ कि वावल कम्म्निकेशन वो कम्म्निकेशन होता है जो बोकल ओर्गन्स के द्वारा सब्दों में कनवे किया जाता है मतलब सब्दों के सारे हम पास करते हैं जैसे आपके और हमारे पीच अभी बात्चीत हो रही है मैं समझा रहा हूँ आप समझ रहे हैं तो हमारे और आपके बीच वावल कम्निकेशन हो रहा है है ना तो यह समझ जाएंगे जैसे मैं एक्जाम्पल में दे रहा हूँ आपको जैसे आप स्पीच आप स्पीच बाई टीचर एक टीचर के दिया गया स्पीच यह क्या हुआ वावल कम्निकेशन हुआ है ना उसके बाद देखिए डायलोग डायलोग अब फर मुवी किसी मुवी का डायलोग क्या हो गया यह वावल कम्निकेशन हो गया है ना कोई गाता है a song a song by somebody कोई अगर गीत गाता है तो गीत से भी हम मेसेज देते हैं ना तो वो song गीत भी क्या है गाना हम गाते है तो उसमें भी एक मेसेज होता है तो गाना हम बोलके गाते है इसलिए गाना भी क्या हो गया वावल कम्निकेशन हो गया तो यह बात आपको समझ में आ गई होगी है ना आप देखो थोड़ा सा एक और चीज़ बता रहा हूं आपको दूसरा होता है नन वावल कम्निकेशन क्या होता है तो ऐसा communication जिसमें भावल हम नहीं बोलते हैं यानि सब्द का यूज नहीं करते हैं या तो हम लीख के करते हैं या फिर इसारे से करते हैं है ना या कोई signal देते हैं है ना आपको अभी एक्जाम हुआ था अभी इस साल जो फस सेमिस्टर का एक्जाम हुआ था उसमें आया था कि आँख मारना कौन सा communication है तो आँख हमारा हम दो तरह से हमारी पलक जो चपकती है ना वो दो तरह से होती है एक तो करता है वर्ड ब्लीक रावल सुन ब्लीक मने होता है ना हमारी जो पलके खुद बखुद गिरती है उसको हम क्या करते हैं ब्लीक करते हैं यानि पलक हमारा गिरता है अटोमेटी गिरता है उसको क्या करते हैं ब्लीक करते हैं तो ब्लीक करके हम कोई मेसेश नहीं देते हैं लेकिन आंख मारते हैं, तो उसको हम क्या करते हैं? वींक करते हैं, वेंक मुएना क्या हुआ? आंख मारना, वेंक करते हैं, आंख से हम मैसेज देते हैं, तो आंख मारना कुईसा komunikation हुआ? ननवावल syne हुआ, वी caution आपको अभी first semester में आया था इस साल, हाना, तो non-waval communication का मतलब हुआ है, यह yo communication इसको हम बोल के नहीं करते हैं यानि लीख के करते हैं इसारे में करते हैं, या कोई signal देते हैं, हाना, वो सब क्या है non-waval communication है जिसे आप जिसे बहुत सारे ग्राफिक्स आपढ़ते हैं हाना, आप बहुत सारे picture देखते हैं, तो picture भी ये क्या है? एक non-vival communication है. आप अपनी बच्पन की तस्बीर देखते हैं, तो आपको बच्पन की सारे याद आ जाती है. तो तस्बीर आपको बोल देती है, कि पहले की सारी वाली बात. तो ये picture क्या है? एक अपने आपने क्या है, communication है, ओप पिक्चर हमको यह क्या देती है, एक मेसेज देती है, तो पिक्चर भी क्या है, एक तरह क्या है, non-bubble communication है, तो यानि कहने का मतलब हुआ, इसको मैं बॉक्स में बना देता हूँ, अलग से बताया, बिलिक का मतलब हुआ, है न, ऐसे आख गिरना, और विंक का मतलब क्या हुआ, जान बुच के, आख मरना, है न, तो कहने का मतलब हुआ, कि, दे, दे, communication, दे, communication, that is, conveyed, that is, conveyed, है न, conveyed by writing, है न, उसके बाद, signaling, signal भभ हुआ, signaling नाउन हो गया, by signaling, और pointing out, point out मतलब क्या होता है, इसारा करना, pointing out, pointing out, हना, is called non-verbal communication, is called non-verbal communication, signal तो आप समझते हैं, जिसे कि आप traffic, जब jam होता है, तो देखते हैं, एक signal होती है, तो वहाँ जब red light जल जाती है, तो हम लोग रूख जाते हैं, तो कहने का मतलब है, कि traffic, जो police वहाँ बैठी रहती है, वह हम से कहते हैं नहीं है, कि रूख ये, उसे एक light जलाती है, और हम सारे लोग वहाँ पर रूख जाते हैं, और समझ जाते हैं, कि हम को कह रहा है, कि वहाँ पर रूख जाएए, फिर blue light जलती है, तो हम लोग आगे बढ़ जाते हैं, that is signal हुआ, और writing तो आप समयती है, लिख कर, और point out करते हैं, बतलब कोई चीजी सारा करते हैं, इसे हम गुशाते हैं कभी-कभी, तो उउड़ी उठाते हैं, तो क्या करते हैं, हम डराने की कोशिज करते हैं, तो उंगली उठाना क्या हुआ, मैं बोल नहीं रहा हूँ, या बोल नहीं रहा होते हैं उस टाइम, उंगली उठाते हैं, तो उंगली से किसी को डराना क्या हुआ, यह भी क्या हुआ, नन्भवल कम्निकेशन हुआ, तो एक्जांपल में आपको देखो, मैं दिखा रहा हूँ इक्जाम्पल में as में दिखा रहा हूँ as जिसे a letter to the principle आप principle के यहां एक letter लिखते हैं तो इस क्या है लिख के देते हैं तो क्या है एक non-vival communication हुआ चुकि आप बोल नहीं रहे हैं दूसरा क्या हुआ a picture a picture in your hand आपके हाथ में कोई तस्भीर है तो picture क्या है एक non-vival communication है in your hand यह क्या हुआ non-vival communication हुआ है ना आप देखो एक और बाड़ा सुंदर non-vival communication है आप से कोई पूछता है कि आप इसको जानते हैं तो आप ऐसे गर्दन को कर देते हैं क्या पता ऐसे करते हैं तो अई भी क्या है communication हुआ आप बोलते हैं यह सिधा ऐसे करते हैं इसको बोलते हैं shrug क्या बोलते हैं to shrug soldier आप से कोई पूछता है छोटे बच्चे से आप पूछते है यह भूख लगी है तो छोटा बच्चा सर हिला जेता है हाँ इसे करते है यह भी क्या है communication है और नहीं लगी है तो क्या करते है ऐसे करते है है नजी यह भी क्या है communication है तो उसको भी बोलते हैं to nod to nod to nod का मतलब क्या होता है हा में सर हिलाना हा में सर को हिलाना हा में सर को हिलाना nod करते हैं आप सर हिलाते हैं और जब नहीं आपको बोलना होता है तो क्या करते हैं to seek to seek इसका मतलब हुआ ना में सर को हिलाना ना में सर को हिलाना तो देखिए आप यहां कुछ बोल नहीं रहे हैं हाना आप सिर्फ सर हिला रहे हैं और एक मेसेज पास हो जा रहा है यह सारे चीज क्या हुआ नंवहवल communication हुआ है ना तो यह तो communication term ने आपको clear कर दिया फिर से एक बार बता देता हूँ कि communication का मतलब होता है कि हमाँ कोई भी message हो कोई भी conversation हो कोई भी एक चीज हो एक से दूसरे के पास pass करना, ले जाना, carry करना यही क्या है, communication है हाना, और communication दो तरह के हो गए vowel और non-vowel vowel का मतलब होता है जो हम बोलते नहीं है या तो लिख के करते हैं या फिर इस सारे से करते हैं या फिर हम signal देते हैं हाना, तो यह सारा क्या हुआ non-vowel communication हुआ अब आज यह आप हाना, अब आपको देखिए इसमें पढ़ना क्या क्या है तो देखिए आपको पांच यूनिट पढ़ना है आपके पूरा सिलेबस पांच यूनिट में बटी हुई है तो मैं लिखता हूँ अब contents क्या लिखता हूँ बाबू contents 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 of communication skills contents of communication skills contents का मतलब क्या हूँ आपको बता रहा हूँ यानि उसमें क्या-क्या पढ़ना है उन सारी हम बात को मैं बता रहा हूँ तो contents आपको समझ गया हूँगे तो देखो पहला जो यूनिट है ना फर्स्ट यूनिट है, फर्स्ट यूनिट देखो फर्स्ट यूनिट जो फर्स्ट यूनिट है उसमें देखो क्या क्या पढ़ना है उसमें पढ़ना है Communication Communication Theory And Practice And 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 It's Practice Communication के क्या सिधान्त है Theory मतलब सिधान्त हो गया और उसको हम कैसे परियोग में लाते हैं यह पढ़ना है पहला चीज हुआ दूसरा चीज हुआ है न Basics of Basics of Communication Basics of Communication मनि Communication के मूल भूत तत्त क्या है मतलब क्या क्या चीज पर एक Communication अधारित होती है ज़िए बेसिक्स हुआ आप बेस पढ़ते होंगे आपके लिए टेकनिकल सब्द है कि बेस बेस कोई नया सब्द नहीं है उसी में हमने एस लगा कि उससो क्या बनाया नाउन बनाया तो Basics हो गया तो Basics का मतलब हुआ कि Communication के वह मूल भूत जो एलिमेंट है जो मेन एलिमेंट है जो तत्त्त है वह कौन-कौन है यह आपको हम पढ़ाएंगे तो इसमें आपको यह पढ़ना है Basics of Communications उसके बाद अगला जो है Types of Types of Communication इसमें पढ़ना है बाबो Types of Types of Communication यानि कहने का मतलब होता है कि Communication कितने तरह के होते हैं तो मैं आपको अभी बताया कि Communication दो तरह के हो गए भाबल और नन भाबल है ना जो मैं सुरू में ही बता दिया उसके बाद आप आईए हना हना Add हना उसके बाद आईए आप Unit 2 में Unit 2 Second Unit 2 में आजाए आप Unit 2 में पढ़ना है आपको Effective Communication Effective Communication Effective Communication देखो Effective Communication का मतलब हुआ कि परभाव साली Communication मतलब ऐसा Communication जिस जो आप करते हो तो अगले पर क्या पड़े उसका असर हो कैसे हम Communication करेंगे कैसे हम मेसेज करेंगे कैसे हम बात चित करेंगे कि अगला जो सुनता है या हम जिससे करते हैं उस पर परभाव पड़े यानि वह हमारी बात चीज से परभावित हो जाए उसके बारे में हम पढ़ेंगे Effective Communication तो यह कैसे करते हैं यह आगे की चीज है मैं सिर्फ टर्म समझा रहा हूं Effective Communication क्या होता है जब क्लास आपको पढ़ाऊंगा तो इसको मैं क्लियर करूंगा इसमें क्या क्या होता है आप आज पहली पहला आपका क्लास है पहली वीडियो है तो आप सिर्फ इस टर्म को समझें यानि Effective Communication का मतलब हुआ कि असरदार Communication, जोरदार Communication ऐसा Communication जिसके पास हम भेजते हैं वो सून के क्या हो जाए प्रभावसाली हो जाए इंप्रेस्ट हो जाए उसको हम क्या बुलेंगे Effective Communication और उसके बाद Unit 3rd में आई है Unit 3rd हाना तो देखो, Unit 3rd में है आपको यह बड़ा सुन्दर है पहला जो चीज है बाभू वो है Reading Comprehension Reading Comprehension Comprehension हाना जिसको आप सौर्ट में क्या बूलेंगे RC बूलेंगे R मने Reading C मने क्या हो गया Comprehension तो देखो, Reading Comprehension में आपको क्या होता है Comprehension आपके लिए नया टर्म नहीं है Comprehension का मतलब हुआ कि आपको एक paragraph दिया रहेगा हना और उसको पढ़के कुछ question का आंसर देना रहेगा जिए इस क्या हुआ Reading Comprehension Reading Comprehension में आपको क्या क्या पढ़ना है देखिए यह मैं आपको बता रहा हूँ तो पहला है जो आपको पढ़ना है बड़ा सुंदर कहानी की एक book है माल गूरी डेज माल गूरी डेज यह एक कहानी की किताब है जिसमें बहुत सारी कहानिया है उसी में से एक कहानी को आपको पढ़ना है यह माल गूरी डेज और यह किसका है एक बड़े अच्छे writer है जिसको आप जानते होंगे आरके नरायन के दोरा लिखा गया है आरके नरायन आपकी syllabus यतनी अच्छी है ना कि मैं क्या बताओ पढ़ाओंगा तो आपको बड़ी मज़े आएंगे बड़ी अच्छे लेंगे लगता नहीं है कि technical और मतलब एक technical student को पढ़ा जा रहा है लगता है कि जैसे कोई literature का student है उस तरह से आपका syllabus है तो बड़ी मज़ा आने जा रहा है तो कि मेरा subject literature है है ना और मैं English M में हो भाई और college में भी पढ़ाता हूं ये तो कहाने की चीज नहीं है लेकिन बता देता हूं आपको बड़े मज़े आने जा रहा है तो Malguri Days है ना ये कहाने की किताब है उसी की आपको पढ़ना है और उसका writer कौन है R.K. Narayan और दूसरा है देखिए आपको पढ़ना है ये आप पढ़े होंगे वाट इस्टूडेंट वाट इस्टूडेंट्स कैन डू ये बड़ी सुन्दट चीज है इसको महत्मा गाधी ने लिखा है ये एक एम इससे है एक थौट है मोटा मोटी इससे तो नहीं कहेंगे एक थौट है है ना जिसको महत्मा गाधी ने दिया है कि छात्र क्या कर सकते है हना तो उस पर उन्होंने अपना बिचार दिया है तो वाट स्टूडेंटस कैन डू ये किसके दौरा लिखा गया है एम के गाधी के दौरा लिखा गया है एम के गाधी मुहंदास करमचंद गाधी आपने सुना होगा तो यह दूसरा हुआ, फिर तीसरा देखी, कितना बढ़ यह चीज है आपको, है ना, तीसरा है, the secret of, the secret, the secret of work, है ना, काम करने का रहस, राज, मतलब हम काम कैसे करें, कि काम हमारा क्या हो, सफल हो, है ना, यह आपको सायद समझ में आ गया हो गया, यह कौन लिखा होगा, अगर नहीं आ गया होगा, तो मैं बता रहा हूँ, इसको लिखा है, स्वामी विवेका नंद ने, देखो कितना बढ़िया राइटर है, स्वामी विवेका नंद, स्वामी विवेका नंद के दोरा लिखा गया यह चीज है, what the secret of work, है ना, काम का, काम करने का राज, मिस्ट्री, उसके बाद, आएए यहां पर, डी में आएए, उसके बाद पढ़ना है, stopping, stopping by, woods, on a snowy, इसको snow बोलते हैं, इस snow नहीं बोलते हैं, snow मने क्या होता है, बर्व, इसको बोलते हैं, snow, stopping by, woods, on a snowy, evening, snowy, evening, यह क्या है, एक पोएम है, क्या है भाई, पोएम है, यह एक पोएम है, और इसको लिखा, किसने है, बड़ा सुन्दर पोएट है, इसका नाब आपने सुना होगा, रोबर्ट, रोबर्ट, फ्रोस्ट, रोबर्ट, फ्रोस्ट, तो देखो, इससे question जो आएंगे न, यह जो कविता है न, यह पोएम है, इसके extract आएंगे, बतब तीन चार लाइन आपको इक्जाम में आएगा, और उस लाइन पे question रहेंगे, उस लाइन को समझ के आपको उस question क का आंसर देना रहेगा, और माली जे मारगुली डे से कुछ आता है, तो यह तो प्रोज है, पोएम है नहीं, तो उसके कुछ लाइन रहेंगे, और उस लाइन को पढ़के आपको question का आंसर देना रहेगा, that is reading comprehension, हैना, उसी तरह what a student can do, से भी question, मतलब आपको किसी से भी question और, हना, आपको प्रोज भी हो सकता है, उसके बाद आपको पढ़ना है, बड़ा सुन्दर है, हना, उसके बाद पढ़ना है, ए, उसके बाद पढ़ना है, आपको, where a mind is without, is without fear, where the mind is without fear, ये रभीन ना टैगोर के द्वारा लिखी गई करता है, आरेन टैगोर, आरेन टैगोर, और आपको पता दू, ये रभीन ना टैगोर ने एक किताब लिखी है, जिसका नाम है गिता अंजली, तो उसको हम दा गिता अंजली बोलते हैं, जितने नोटेट बूक ह सबके साथ दा का यूज किया जाता है, आर्टिकल आपने पड़ा होगा, जिसे रमायन के साथ हम दा रमायन लिखते हैं, जिगीता लिखते हैं, जिवाइबल लिखते हैं, जितने मैगजीन सोते हैं, उसके साथ दिन निउस पेपर सोते हैं, सबके साथ हम दा लगाते हैं, तो डिसकावरी, शोरी, ये रविना टेगोर ने जो लिखा है, उस किताब का नाम है, उसी से ये लिया गया है, Where the Mind is, Mind is Without Fear, जिसका नाम है गिताँजली, तो दी गिताँजली हम बोलेंगे, सिर्थ गिताँजली नहीं बोलेंगे, तो आपको इतना ही जानना है, इसका पुएट कोन है, रविना टेगोर, और कविता का क्या नाम है, Where the Mind is Without Fear, मतलब जहां हमारा वो जगा, जहां हमारे मन में कोई भाय नहीं हो, यह माइड का मतलब दिमाग नहीं, माइड का मतलब यहां मन होगा, यह मैं आपको पढ़ाऊँगा, जह पोइंप पढ़ाऊँगा तो, है न, और उसके बाद है, है न, आप देखिए, Ode to, Ode, Ode to Solitude, Ode to Solitude, यह Ode on Solitude, भी लिख सकते हैं, कजिता में on है, मैं टू लिखा, Ode के साथ टू भी लगता है, इसे कीट से नहीं लिखा है, Ode to Atom, Ode to Atom, टेली का एक पोइम है, कीट से नहीं ने भी लिखा है, तो पीवी सेली ने एक पोइम लिखा है, Ode to Atom, Atom मने क्या हो गया, पत जड़, अब देखिए Ode का मतलब क्या होता है, मैं आपको बता देता हूँ, यह क्या है, पोइम है, क्या है भाई, पोइम है, और इसको लिखा कौन है, इसको लिखा है, अलेकजेंडर, अलेकजेंडर, पोइम है, इसके राइटर कौन है, अलेकजेंडर, पोइम है, तो ओड का मतलब होता है, दुखो मैं समझा देता हूँ, ओड का मतलब होता है यह kind of poem that is sung एक तरह की कविता जिसे हम गाते हैं और कैसे गाते हैं in the praise of somebody or something किसी के बढ़ाई में ऐसी कोई कविता लिखी जाए जिसको हम गाते हैं यानि वो लेरिक हो उसी को हम क्या बोलते हैं ओड बोलते हैं तो solitude का मतलब होता है ikant solitude का मतलब क्या हुआ ikant इसको उर्दू में बोलते हैं tanhai उर्दू में क्या बोलते हैं भाई tanhai बोलते है tanhai के ऊपर एक गीत है या क्या है एक lyric है यह कैसी करेता है भाई יायरिक है आपके लिए lyric word आप जानते होंगे lyric मने क्या होता है? गीत lyric मने क्या होता है? गीत जिसको हम गाते हैं हैना जी? तो O to Solitude हो गया यह आपको Alexander Pope ने लिखा है फिर अगली poem है एक बड़ी सुन्दर poem है A Psalm P-S-A-L-M, Psalm of Life Psalm of Life यहाँ पे Peace Island है रहूल यहाँ पे Peace Island है A Psalm of Life A Psalm of Life इसको लिखा है W-H Longfellow W-H Longfellow ने इसको लिखा है यह यह कविता है अब देखो Psalm बता रहा हूँ Psalm का मतलब होता है भजन, किर्तन इसका दूसरा word होता है Him, H-Y-E-M-N Him मने क्या होता है भई? भजन हना जी? तो Psalm of Life मतलब ऐसा भजन ऐसा Him जो जीवन पर अधारित हो यह तो कविता पढ़ाएंगे तो किलियर होगा लेकिन Psalm का आर्थ बताया कि Psalm का मतलब क्या हो गया? Him Hindi में क्या हो गया? भजन हना? तो यह हो गया आपको Unit Third हना? अब Unit 4 में आईए हना? Unit 4 में आपको देखिए क्या का पढ़ना है Unit Fourth हना? आप देखिए इसमें आपको पढ़ना है हना? इसमें पढ़ना है बाबो Formal Formal Writing Formal Writing हना? और हना? Formal Writing या फिर Professional Writing Professional प्रोफेस्टनल राइटिंग हना? Professional Writing यानि Formal Writing क्या होती है? और Professional Writing क्या होती है? इसमें आपको यह पढ़ना है और दूसरा है हना? इसमें आपको दूसरा जो पढ़ना है वो है आपको Application क्या पढ़ना है? Application पढ़ना है मतलब Application कैसे लिखा जाता है? यह आपको पढ़ना है उसके बाद तीसरा में पढ़ना है हना? इमेल आप इमेल भेजते होंगे इमेल हम कैसे लिखते हैं? यह आपको पढ़ना है हना? उसके बाद चौथा में पढ़ना है हना? Message, क्या पढ़ना है भई, Message हम किसी को Message कैसे लिखते हैं, यह पढ़ना है उसके बाद देखिए, पांचवा जो है उसके बाद आपको पढ़ना है, हाना, Notice Writing क्या पढ़ना है, Notice Writing Notice कैसे लिखते हैं, यह पढ़ना है उसके बाद देखिए, आपको पढ़ना है letter writing, उसके बाद पढ़ना है letter writing, यानि letter कैसे लिखा जाएगा, यह पढ़ना है, उसके बाद देखिए, उसके बाद letter में लेखते जाएए, order letter, कौन letter, order letter, उसके बाद आपको पढ़ना है, यानि कोई चीज आपने खरीदा, आपने online कोई चीज मंगाया, और वो समान खराब निकल गया, तो आप क्या करते हैं, तो उसको कैसे लिखते हैं, that is complain letter, और order letter मतलब आपको कोई चीज मंगाना है, कोई बुक मंगाना है, कोई बी चीज मंगानी है कहीं से, तो उसको आप letter लिखते हैं, तो उसको बूलते हैं, order letter, तो complain letter हो गया, order letter हो गया, उसके बाद देखिए, आपको पढ़ना है, report writing, क्या पढ़ना है, report writing, report writing का मतलब हुआ, कोई घटना हो गई, है न, और उस पे आपको report करना है, उस घटना के बारे में लिखना है, तो report writing दो तरह का होता है, एक public reporting होती है, और एक personal reporting होती है, तो paper में करते हैं, आपका question आएगा, कि आप को कहेगा, कि आप किसी newspaper के editor है, आप station पे गए थे, और वहाँ पे दो ट्रेने टकरा गई, और उसके उपर आप लिखिए, कि वहाँ पे क्या क्या हुआ, यानि एक report तियार कीजिए, और अपने paper को, अपने news magazine को, या news paper को, वो report बना के छप जाए, है ना, तो आप जैसे लिखेंगे, editor उसको पढ़ेगा, और पढ़के, रीट करके, उसको news बना के paper में छाप देगा, तो that is report writing हुआ, तो report दो तरह का, public reporting और एक personal reporting, तो personal reporting जो होती है, वो एक organization करती है, जिसे हम लोग मान लीजे, JRS हैं, तो JRS हैंगे, एक हमा अपना लिख रहा हूं, लेकिन station पर कुछ हो गया, या किसी सहर में कुछ हो गया, उसको जो journalist करते हैं, report करते हैं, वो public reporting होती है, यानि वो आम जनता की चीज होती है, तो दो तरह का reporting हुआ, public reporting और personal reporting, that is report writing हो गया, और उसके बाद देखिए, हना, उसके बाद पढ़ना है, आपको application to, application to, somebody, SB मतलब somebody, for a job, job के लिए application आप कैसे लिखेंगे, हना, यह आपको पढ़ना है, तो यह fourth unit में आपको इतना चीज़ पढ़ना है, और उसके बाद आएए आप, fifth unit, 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 unit fifth, हना, आप देखिए, इसमें क्या का पढ़ना है, आपको आपको पढ़ना है, आपको पढ़ना है, यह fifth unit है, आपका, यह पूरा grammatical है, हना, इसमें grammar से लिटेड आपको चीज़ पढ़ना है, आपको word power पढ़ना है, synonym पढ़ना है, antonym पढ़ना है, one word substitution पढ़ना है, synonym का मतलब हुआ, पराइवाची सब्द हिंदी में आप जानते होंगे, और antonym का मतलब हु synonym, synonym, synonym का मतलब हुआ, हना, समनार्थक सब्द, समनार्थक, समनार्थक सब्द, हना, that is synonym हुआ, उसके बाद देखिए, हना, उसके बाद पढ़ना है आपको, antonym, antonym पढ़ना है, antonym का मतलब हुआ, बिलोम सब्द, उल्टा सब्द, बिलोम सब्द, है न, यह आपके लिए नया नहीं है, आप जानते ही होंगे, उसके बाद पढ़ना है, C में, question tag, question tags, यह भी आप पढ़े होंगे, 10 में, question tags क्या होता है, है न, अगर नहीं पढ़े होंगे, तो मैं तो पढ़ाने जाहीं रहा हूँ आपको, आपको अच्छे समझाएंगे, उसके बाद देखिए, है न, remove two, remove two, T-W-O, मतलब किसी वाक से हम two को कैसे हटाएंगे, यह भी आप 10 में पढ़े होंगे, remove two हो गया, उसके बाद बढ़िए, है न, उसके बाद आप देखिए, interchange of, interchange of, voices, interchange of, voices, यह न, voice को कैसे हम change करते हैं, active से passive कैसे बनाते हैं, passive से active कैसे बनाते हैं, यह आपको पढ़ना है, interchange of, voices, उसके बाद आपको पढ़ना है, interchange of, interchange of, narrations, interchange of, narrations, narration भी आप 10 में पढ़के आए होंगे, है न, दो तरह के narration होते हैं, एक को बोलते हैं, direct narration, और indirect narration, यानि direct narration और indirect narration, तो direct से indirect कैसे बनाएंगे, यह सब सारे चीज़ आपको पढ़ना है, और इससे question तो आता ही आता ही है, है न, दो question तो पक्का रहता है, दो नमबर का narration पक्का रहता है, दो नमबर का voice पक्का रहता है, है न, उसके बाद आजएए, punctuation, punctuation का मतलब होता है न, चिन विचार, यानि कॉमा कहां लगाना है, कहां full stop लगाना है, कहां हमको question लगाना है, कहां पे हमको sign of exclamation लगाना है, है न, कहां पे colon लगाना है, कहां पे semicolon लगाना है, कहां पे hyphen देना है, तो यह सारा चीज आपको, और इससे भी question रहता है, एक sentence लिख देगा, और कहेगा कि punctuate the following sentence, मतलब उस वाक में, अगर कोई चीन छूट गया है, तो उसको आप क्या करें, लगाएं, तो punctuations भी आपको पढ़ना है, तो बच्चों, यह आपका contents हुआ, इन सारी चीजों को आपको पढ़ना है, और इससे लेवस इतना बढ़िया है, कि आप अच्छे से पढ़ लेते हैं, तो आपको कम से कम, छोटे-छोटे सब्दों में लिखने तो पक्का आजाएगा, आपको लेटर लिखने आजाएगा, आपको एमेल लिखने आजाएगा, है ना, और मतलब थोड़ी-छोडी बोलने भी आजाएगा, अगर आप ध्यान से पढ़ेंगे तो, और अबही बात आपका भुकाई भी बढ़ जाएगा, आपका वर्ड पावर भी अच्छा हो जाएगा, है ना? और एक और चीज इसमें पूछा है, आज कलाइट किया है, One Word Substitution, One Word Substitution, One Word Substitution का मतलब होता है, अनेक सब्दों के बदले एक सब्द, है ना? इसका मतलब हो गया, अनेक सब्दों के बदले एक सब्द, है ना? अनेक सब्दों के बदले एक सब्द, आप हिंदी में भी जानते हैं अनेक सब्दों के बदले एक सब्द, है ना? जिसके हाथ में चक्र हो, तो आप क्या पढ़ते हैं? चक्रपाणी, नहीं? जिसके चार हाथ हो चतर भुझ जिसके दस सीर हो दसानन हना यह सारे आप हिंदी में पढ़े होंगे हना तो वही चीज का अंग्रेजी भी यहां पर आपको पूछेगा हना तो आपका वर्ट पाउर भी अच्छा होने जा रहा है और राइटिंग स्कील भी अच्छी होने जा रही है और सबसे बड़ी बात तो आपका कम्निकेशन का कॉंसेप्ट जो है ना वो क्लियर होने जा रहा है आप यह समझ जाएंगे आपको यह आज आएगा कि मैं कैसे किसी से बात करूं कि हमारे जिससे बात हो रही है वो हमारी बात को सुनके इंप्रिस्ट हो जाए प्रभ और सारे चीज़ आप नोट करेंगे और फिर मैं JRS के तरफ से आप से भी का स्वागत करता हूं चुकि आज जो स्टार्ट हुआ है ना ये मेरे लिए आप सब के लिए एक बहुत ही अच्छा देन है है ना चुकि एक अच्छा चीज सुरू हुआ वैसे तो हमारी बांड को क क्या करता हुँ आप एक्छा करता हुँ कि आप हमारे सार्ट जूडेंगे है ना और अच्छे सी पढ़ाई करेंगे और आप भविस में अच्छा करें इसकी में कामना करता हूं और अगले वीडियो में बनाओंगा तो आपको मैं जो अग्ला मेरा लिक्चर होगा वो में से पहले grammatical item सुरू करूंगा चुकि यहीजी चीज होता है उसमें theory नहीं है theory के साथ practical भी है और बाकी चीज इतने भी है वो theoretical है इसे communication पढ़ाऊंगा तो kind sub communication पढ़ाएंगे तो उसमें theory पढ़ाएंगे communication में barrier क्या होता है तो theory है नग्राफिक्स क्या होता है यह सब theory है न तो कहने का मतलब है आपका body language क्या है यह subscribe क्या है इसमें theory है तो theoretical चीज है तो theoretical चीज के लिए थोदशना पड़ेगा लेकिन grammatical चीज है ना उसमें theory भी है और practical भी है तो आपको theory भी बताऊंगा मैं, और practical करके यहां पर दिखाऊंगा भी, आप से पूछोंगा भी, आप खूद बनाएंगे, आपका comment आएगा, मैं check करूँगा, और फिर उसको correction करूँगा, तो grammatical item आपके लिए अच्छा रहेगा, तो अगली video में, अगली meeting में, अगली मुला तो यहीं सारे सब्तों के साथ, मैं आज का session खतम करता हूँ, और उमीद करता हूँ, कि आप मेरे साथ जूड़ रहे हैं, और आपकी अच्छे भवीश की कामना करता हूँ, Thank you very much.